प्रदेश में राजसभा चुनाव को लेकर अब सरगर्मिया तेज हो गई हैं। कॉंग्रस विधायकों की बाड़े बंदी के बाद भाजपा ने भी अपने विधायकों की बाड़े बंदी शुरू कर दी है। आजसभा चुनाव को लेकर आज भजपा मुख्याले में विधायक दल की बैठक हुई बैठक के बाद विधायकों को बीजेपी कारेले से बसों में बठाकर सीधे सीता पूरा सित होटेल क्राउन प्लाजा में शिफ्ट किया गया जहां पर आजसभा चुनाव तक विधायकों को होटेल में ही रखा जाएगा विधायक दल की बैठक में पूरो मुख्यमंतरी वसंदर राजस सहित करीब एक दरजन भाजपा विधायक और दो आरलपी के विधायक शामिल नहीं हुए आपको ये भी बता दें कि बीजेपी के पास दूसरी सीट के लिए परयाप तो संख्याबल नहीं है वही नेता प्रतिपक्ष गुलाब चंद कटारिया ने कहा कि बाड़ेबंदी कॉंग्रस कर रही है बीजेपी का तो ये चिंतन शिवर है कोरोना महमारी और संख्यचन के कारियों को लेकर चर्चा करेंगे करेंगे पाइटी के सभी लोग नहीं और पुराने उनको बोड़ डालने का प्रयास करेंगे और कोरोना की इसके समय में जो सेवाएं कि उसके रिपोर्ट भी लेंगे और आगे और करने के लिए क्या कारण है कि सेंदमारी का डरता इस वज़े से सिफ्ट क्या जा रहा है जिंदगी में सवाल ही नहीं प्रदा हो इतने दिन पहले 16 तारीक गोशित की दो का है कि सेंदमारी है और एक आखरी सवाल मेरा आप से कि जिस प्रकार से आज काफी विदाइक दल की बैठक बुलाई गई थी लेकिन अठावन विदाइक ही बैठक में पहुंचे आरल पी के भी दो बैठक मेरे हिसाब से क्यों छे साथ लोग नहीं आए उनमें से सबसे मेरी बात हुई कुमार जी की माता जी की स्वर्गवास हो कहा है इसे काने आज रल्पी के अब आएंगे उनका देख आए हैं तो यह नेका प्रस्वेश गुलाब जंद कठारिया जिनको कहना है कि भारतिये जंता पूरी एक्जूट है और इन दो दिन में चिंतिन किया जाएगा किस परकार से राजे सबा चुनाओं में मद्दान करना है उसको लेकर प्रक्षिक्शन दिया जाएगा पार्टी पूरी तरह एक्जूट है कॉंग्रेस किसी भी प्रकार से भाजपा में सहंदबानी नहीं कर सकती कहना परसन वीजेगरी के साथ पिंटु सिंग नरुकवा एवन टीवी याओवा ऌतलि प्रक्षि कॉंगा पार पार्टी नहीं कर पार्टी को पूरी तरह येवी है कॉंग्की कर कॉंग्क्वा regularन वीजेगरी का उन्यूट। है उत्याएं नहीं कर सकते है कर सकती कॉंग्